Hello friends, मैं हूं Sudhir deo. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग भी मस्त होंगे। फ्रेंड्स, कुछ मैंने बोनसाई दिखाया था, बोनसाई का पेड़, उसमें जो पॉट था wooden style का हमने दिखाया था। आज पूरा प्रोसेस इस पॉट का बनाने का सारी जानकारी आप लोग को देंगे और वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी पता चल पाएगा कि हम इसको बनाए कैसे हैं और पेंटिंग हम कैसे किए हैं। तो सबसे पहले आप लीजिएगा एक ये प्लास्टिक का डिब्बा है, इसमें हमने सबसे पहले ऑयल डाला है, उसके बाद cement का घोल सभी तरफ लेप कर दिए हैं। उसके बाद एक पॉलीथीन नीचे रखे हैं और उसके बाद
उसके बाद cement और रेत का मिक्सचर रखें। रेशियो रहेगा वन पार्ट cement और थर्ड पार्ट रेत। आ, हम धीरे धीरे ये शेप दे रहे हैं, आप देख रहे हैं गोल आकृति हम दे रहे हैं। इसके बाद एक होल हमने बना रहा है, इस होल को आप बाद में बना सकते हैं, हम पहले बना दिए हैं। इसके बाद ये डिब्बे को हमने रखा है और नीचे से ऊपर की ओर हम ये cement का मिक्सचर को हाथ से ऐसा शेप देते हुए चल रहे हैं सभी तरफ चारों ओर। और बीच-बीच में हम एक लेप देने के बाद cement का पाउडर इसमें डाले हैं, जिससे इसका पकड़ और भी मजबूत हो जाता है। और फिर से cement का मिक्सचर उसके ऊपर डाल रहे हैं। आ, उसके बाद ये डिब्बा को हम धीरे से निकाल देते हैं। निकालने के बाद आप देख रहे होंगे कितना प्यारा ये शेप ले लिया है। फ्रेंड्स, इसके बाद एक चम्मच, जो कांटा का चम्मच होता है, उसको हमने हल्का सा मोड़ा है और ये ऊपर से नीचे की ओर स्क्रैच किए तो ये आकृति मिला है हमको wooden style का, जिसमें वुड वुड में जो रहता है टेक्सचर वैसा। और उसके बाद हम ये आकृति हम बना रहे हैं। कहीं कहीं पे आप लकड़ी में देखे होंगे कि ऐसा होल होता है, वो हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए पहले एक पाउडर, cement का पाउडर को डालिएगा और cement का मिक्सचर, और फिर ऐसा वो चिपक जाता है, फिर ऐसा बनाइएगा। आप जैसा आकृति देना चाहें आसानी से ये बन जाएगा।
ऊपर थोड़ा मैं चिकना करने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि वो लकड़ी को जब हम कार्व करते हैं या कटिंग करते हैं तो हल्का सा चिकना हो जाता है, वही मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं कि हमारा ये छोटा सा पॉट बनकर तैयार हो गया है। हमने अंदर cement का घोल डाला है। उसके बाद दोस्तों हमने इसको लगभग एक सप्ताह तक पानी में डुबा के रखे हुए थे पकने के लिए। उसके बाद पेंटिंग का समय आता है। पेंट हमने सबसे पहले ब्लैक कलर पेंट किया है। उसके बाद हल्का सा ब्राउन कलर लिया है ब्लैक के ऊपर और हल्का सा ब्राउन कलर सब तरफ टेक्सचर बनाते हुए हम चल रहे हैं, आप देख रहे हैं। उसके बाद हल्का सा येलो कलर हम मिला रहे हैं ऊपर। जब वुडन वुड का ऊपर एरिया हल्का सा येलो कलर होता है वो हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं अंदर वाला एरिया को। और यहाँ पे येलो कलर हम डाल रहे हैं। उसके बाद सूखने के बाद और कहीं कहीं पे टेक्सचर हम मिलाने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ पे लकड़ी जैसे दिखता है। तो फ्रेंड्स, अब ये सारा पेंटिंग काम हो गया है, हमारा काम कंप्लीट हो गया है पेंटिंग का। आ, तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इस चैनल में आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो आप लोग को मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और भी हम नए नए वीडियो आप लोग के लिए लेते आएंगे। चैनल में बने रहिएगा फ्रेंड्स। Thank you.